नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, उसने मेरे साथ ऐसा बिहेव क्यों किया? वो हमेशा मुझसे ऐसी टोन में बातें क्यों करता है? वो मुझे समझता क्या है? आखिर मेरी गलती क्या है? एटसेट्रा एटसेट्रा। क्या ये सब सिचुएशन आप हमेशा फेस करते हैं? दोस्तों, मैं तो अक्सर फेस करता हूँ, फेस करता हूँ, फेस करता था, पर मैंने उसका सॉल्यूशन ढूंढ लिया है। क्या आप जानना चाहते हैं वो क्या है? दोस्तों, ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम अपने माइंड में एक behaviour, preset behaviour pattern set कर रखे हैं और हम चाहते हैं कि लोग हमसे उसी पैटर्न में बात करें। हम चाहते हैं कि लोग जैसा हम अपने बारे में सोचते हैं वैसा लोग भी आपको आपके बारे में सोचें। तो दोस्तों, होता क्या है कि उनकी माइंड अलग, उनकी थिंकिंग अलग, उनकी सिचुएशन अलग, और आप चाहते हैं कि वो आपके जैसा सोचें, तो ऐसा होता नहीं है और आप दुखी हो जाते हैं। दोस्तों, इससे छुटकारा पाने के लिए हमें एक काम करना पड़ेगा, हमें अपने thought pattern change करने पड़ेंगे। दोस्तों, आपके बारे में लोग कैसा सोचें ये आप सोचना बंद कर दीजिए प्लीज़, क्योंकि आपको चाहिए कि आप अच्छे अपने बिहेवियर अच्छा रखें, लोगों का रिस्पांस पॉजिटिव आए निगेटिव आए, इससे आपको थोड़ा बैलेंस बना के चलना पड़ेगा। मतलब आपको चाहिए कि लोग आपके बारे में कैसा सोच रहे हैं, इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़नी चाहिए। बोलते हैं ना कि अपने खुशियों की चाबी दूसरों के हाथों नहीं देनी चाहिए। तो हाँ, ये बात आपको याद रखनी है। लोग जो है आपसे कैसे बिहेव कर रहे हैं ये आपके बिहेवियर पर भी डिपेंड करता है, पर कुछ लोग ऐसे हैं जिनको जो बिल्कुल भी अपोजिट बिहेव करते हैं, तो दोस्तों उन पर आपको तरस खाने की ज़रूरत है। अगर वो आपको नहीं समझ रहा है तो अगर आप ही समझ जाइए। बोला जाता है ना कि जो माफ़ी देता है उसी को माफ़ी मिलता है। अगर हो सकता है वो अपने कुछ प्रेशर में आके आपसे वैसा बिहेव कर रहा हो, पर आगे जाके आप देखेंगे कि आपका रिलेशनशिप बहुत बैलेंस्ड हो जाता है। तो आप मोमेंट्री डिसीजन ना लेके अपने उस पल में आपको उनसे रिलेशन खराब ना करते हुए थोड़ा सा पेशेंस रखना है दोस्तों। तो इससे आपका रिलेशनशिप कभी बिगड़ेगा नहीं और आपको कभी भी दुखी नहीं होना पड़ेगा। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना है कि आप ये नहीं सोचेंगे या फिर आप लोगों से कम से कम उम्मीद रखेंगे तो आप हमेशा दुखी रहेंगे। बोला जाता है ना कि दुखी रहने के कई कारण ढूंढने के बजाय खुश रहने का एक रीजन ढूंढिए and one that reason will lead to another and another that reason will lead to another. In this way you will be happy always. So आपको यही करना है दोस्तों कि अपने thought patterns थोड़ा चेंज करने हैं। आप ये कभी मत सोचिए कि लोग आपसे हमेशा ही पॉजिटिव वे में डील करेंगे, क्योंकि सिचुएशन बदलती रहती हैं और लोग भी, जो अच्छे लोग भी हैं वो भी आपसे कभी-कभी गलत टोन में बात करते हैं दोस्तों। तो ऐसा नहीं है कि वो आदमी गलत है। बोला जाता है ना कि भगवान ने ऐसी कोई भी इंसान, ऐसा कोई भी चीज़ फालतू नहीं बनाया है। Every creation of the God is unique and important in this world, so you have to keep that in mind. अच्छा दोस्तों, आज तो बस इतना ही। Thank you. फिर मिलेंगे एक नए थॉट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।